नंगा तार की चपेट में आने से एक व्यक्ति और एक बैल की हुई मृत्यू मेराल थाना छेतर के लखेया गाउनिवासी जीतन यादव की मृत्यू गुरुवार को बिजली प्रवाहित नंगे तार की चपेट में आने से हो गई गटना को लेकर मितक के पुत्र रविंद्र यादव द्वारा मेराल थाना प्रभारी को लिखित आवेदन दिया गया थाना प्रभारी को दिये आवेदन के अनुसार जीतन यादव गुरुवार अप्राहन मवेशी चराने कारकोमा नदी किनारे गया हुआ था नदी किनारे बास के सहारे बिजली प्रवाहित नंगा तार खीचा हुआ था वर्षा के कारण करण प्रवाहित तार जमीन में गिरा हुआ था जिसकी चपेट में आने से पहले जीतन की बैल की मौत हो गई इतना ही नहीं बैल को देखने जा रहे जीतन यादव भी उक्ततार के चपेट में आ गए तथा घटना स्थल पर ही उनकी मौत हो गई जीतन यादव की मौत की खबर सुनते ही घर परिवार तथा गाउं में मातम का महौल है घटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस घटना स्थल पर पहुची तथा आवशक प्रक्रिया पूरी करने के बाद शब को कबजे में लिया तथा पोस्ट मातम के लिए गड़वा भेज दिया